Hello guys, welcome back. And आज की वीडियो में गाइस हम लोग dark queen tower के फाइनल राउंड को कंप्लीट करेंगे, जो कि राउंड एट है। एंड ये बहुत ही कम होता है जब मैं एट राउंड कंप्लीट कर रहा होता हूँ किसी भी टावर का। और I think ये मेरे साथ पहली बार है, या काफ़ी टाइम पहले एक बार मैंने किया होगा, क्योंकि एट राउंड कंप्लीट करने के लिए आपको हर दिन अटैक करना पड़ता है। और अगर आप दो महीने में पाँच दिन अपने अटैक्स मिस कर देते हैं गलती से, तो आप एट टाइम्स कंप्लीट नहीं कर सकते हैं टावर को। तो इस बार गाइज मैं काफ़ी ज़्यादा एक्टिव था टावर खेलने में, तो इसीलिए मेरे ट्राइज ज़्यादा मिस हुए नहीं। तो बैटल तो वैसे काफ़ी ज़्यादा सिंपल है, काफ़ी सारे टावर इक्विपमेंट है मेरे पास। तो मैं इसको वन शॉट करने का ट्राई करने वाला हूँ, और पॉसिबली है, और हम ब्लाइंड हो गए। ग्रेट, हमेशा ऐसे ही होता है, कुछ ना कुछ नेगेटिव हो ही जाता है। मुझे इसके ऊपर दो बार एस पी टू अप्लाई करना होगा तब जाके ये होगा, अदरवाइज नहीं हो पाएगा। और ये हम करना नहीं चाहते थे। सिट, बहुत दूर। कौन सी फास्ट तो है यार, हमको दो बार करना पड़ेगा तब जाके अप्लाई होगा। अबे यार रुक जा, डेढ़ मिनट बचा हुआ है यार। टाइम ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा कम हो चुका है, मतलब ख़त्म हो चुका है। पूरा टीम सोक्ड हो चुका है। हाँ डैमेज हो रहा है, बहुत अच्छा। ठीक है, अब काम हो रहा है। एक और एस पी टू सेट, हमको लगा था हम कर लेंगे सेट। अबे यार, हाँ डैमेज अच्छा हो रहा है। अब सोक्ड हटने वाला है, दो बार और अगर हम कर देंगे तो हो जाएगा। बट टाइम ज़्यादा बचा हुआ नहीं है ना, मेरा काफ़ी ज़्यादा टाइम शुरू में वेस्ट हो गया क्योंकि हम ब्लाइंड हो गया था, मतलब रेन ब्लाइंड हो गया था। ये मरा, अच्छा बच गया। अच्छा इसका हेल्थ बहुत ज़्यादा है यार। ओके, फिर से टीम सोक्ड करने का टाइम आ चुका है। चलो हो गया, पूरा टीम हो गया सोक्ड। बत्तीस सेकंड है, मुझे लगता नहीं कि हो पाएगा। सिर्फ क्वांची डेड हो जाए ना तो काम हो सकता है। इसका चार मिलियन हेल्थ है यार। अब जाके सत्ताईस परसेंट पे ये आया है और मेरे तीनों कैरेक्टर्स मतलब ऑलमोस्ट डेड है। इसका हेल्थ थोड़ा और कम होता ना तो ब्रूटैलिटी हो जाता। ठीक है, कोई बात नहीं। बहुत कम डैमेज हो रहा है, मतलब डैमेज हो रहा है लेकिन यार बहुत क्लोज थे हम। सिंडल और किटाना ऑलमोस्ट डेड हो चुका है, ठीक है ना। उसका हेल्थ एकदम नहीं होगा, जो हेल्थ है क्वांची का है बस। और ये स्टक होने वाली बात हमेशा स्टक हो जाता है ये गेम। गेम के डेवलपर्स पता नहीं क्या कर रहा है। देखा, मैंने कहा था ना ये दोनों ऑलमोस्ट डेड थे यार, सेट वन ट्राई के अंदर हो जाता, दो ट्राइज लग ही गए। अरे यार हो, हो क्यों नहीं रहा है। चलो हो गया, ठीक है। हमको लगता नहीं कि इन दोनों के ऊपर हम ब्रूटैलिटी कर पाएंगे, नहीं बिल्कुल नहीं कर पाएंगे। इन लोगों का तो हेल्थ है ही नहीं, इसको हम कुछ कर ही नहीं। अरे यार सेट, इसके ऊपर हम ब्रूटैलिटी कर सकते थे, इसके ऊपर सील्ड था ना, तो अगर इसको मारते तो इसको वैसे भी डैमेज होता नहीं, और हम फिर कॉम्बो एंडर्स करके, यार बहुत देर से क्लिक होता है। हाँ, ठीक है चलो जैसा था, but finally dark queen tower complete हो चुका है और अब जाने वाला है dark queen tower. New diamond, ठीक है। मुझे एक्चुअली इस कैरेक्टर के बारे में कोई आइडिया नहीं है। ये मतलब तब लॉन्च हुई थी जब हम एक्टिव नहीं थे गेम के अंदर, तो हमको पता नहीं कि क्या कर सकती है नहीं कर सकती है, बट क्योंकि अभी फ्यूजन जीरो है तो वैसे भी हम इसको यूज़ करने वाले हैं नहीं। ठीक है, तो आज की वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता हूँ और फिर आपसे मिलता हूँ किसी नई वीडियो के साथ।